आप देख रहे हैं aci news, भ्रष्टाचार और जुर्म के खिलाफ हर पल आपके साथ। नमस्कार, मैं montoo Raja anti corruption India से स्वागत है आपका। कई बार आपने देखा होगा कि कैसे लुभावने जॉब ऑफर आते हैं युवाओं को, जिसमें डेटिंग साइट्स ज्वाइन करने के लिए कहा जाता है, उसमें एक अमाउंट रखा जाता है कि आप इस अमाउंट को पे करके फ्रेंडशिप करनी होगी महिलाओं से, उनसे हर तरह की बात करनी होगी, जिसके बदले वो डेटिंग साइट है और आपको उसके बदले एक भारी भरकम अमाउंट आप हर महीने या प्रतिदिन कमा सकते हैं। तो इस तरह के जो फ्रॉड हैं वो आजकल तमाम जो है आज का समय उसमें चल रहे हैं। जितना हमारा जो देश है और जो समाज है वो विकसित हो रहा है, टेक्नोलॉजी की ओर अग्रसर हो रहा है, उसी रफ्तार से जो इस तरह के crime हैं, इस तरह के अपराध हैं, वो भी घटित हो रहे हैं। अब ये जो डेटिंग साइट वाला तमाम जो चीजें हैं वो फेसबुक और व्हाट्सएप और इस तरह के बल्क मैसेज लोगों के पास भेजे जाते हैं, जिसमें से कुछ लोग जो हैं ऐसी घटनाओं के शिकार हो जाते हैं। एक जो पीड़ित है उसने ऑनलाइन डेटिंग जो है उससे जुड़ा, उसने उनकी फीस पे करी, जिसके बाद वो उन लोगों के चंगुल में फंस गया जो इस अपराध को अंजाम दे रहे थे और पीड़ित से साढ़े चार लाख रुपए की ठगी की गई। दरअसल 2019 में पुलिस के पास एक शिकायत दर्ज हुई थी दिल्ली के नॉर्थ डिस्ट्रिक्ट के अंदर, जहां पे पीड़ित बॉबी कुमार ने यह बताया था कि उसने एक डेटिंग साइट के तौर पे एक अमाउंट जो है वो एक शख्स को मोबाइल के थ्रू दिया है, जिसके बाद उससे ये कहा गया था कि डेटिंग जो साइट है उस पे महिलाओं से बात करनी है और उनसे हर तरह की बात करनी है और आप उसके थ्रू पैसा कमा सकते हैं। तो उसके बाद हुआ क्या, उसके साथ ठगी हुई, कई बार अलग-अलग तरह से उससे पैसे मांगे गए, उसने दिए अलग-अलग प्लेटफॉर्म्स पे और तकरीबन साढ़े चार लाख रुपए वो दे चुका था। लेकिन जब वो पैसे नहीं कमा पाया तो उसने पुलिस में कंप्लेंट दर्ज करी और पुलिस ने इसका खुलासा किया। जो पूरी घटना है, पूरा मामला है, वो नॉर्थ जिले के डीसीपी ने इस घटना के बारे में सारा उल्लेख किया है। क्या कुछ कह रहे हैं, क्या जानकारी दे रहे हैं, देखिए।
ये घटना है उत्तरी ज़िले के थाना बुराड़ी की। 2019 की फरवरी में एक कंप्लेंट आई कि ऑनलाइन झांसे देकर कुछ शख्स हैं जो कि नादान लड़कों को जो कि नौकरी पाना चाहते हैं, उनको एक इजी मनी के नाम पे और साथ में उनको बोलते हैं कि एक डेटिंग सर्विस में आपको अच्छी अच्छी मीठी मीठी बातें करनी है और आपको इससे पैसे मिलेंगे, इस तरीके से फंसाते हैं। उस कंप्लेंट में ये आया है कि उसमें डेटिंग साइट में आईडी बनाने के चक्कर में कुछ वो रजिस्ट्रेशन फ़ी के नाम पर पैसे मांगते हैं, जिसमें कि जो हमारे कंप्लेनेंट थे वो उस झांसे में आ गए तो उन्होंने तकरीबन साढ़े चार लाख रुपए इस पे इंटरनेट पे इनको पे कर दिए। बाद में हमने उस पर तफ्तीश की तो हमें एक हरप्रीत सिंह सन ऑफ चरणजीत सिंह, वहाँ जुलाई 2019 में उनको अरेस्ट किया गया, लेकिन इसके जो मेन मास्टरमाइंड थे वो फिर भी फ़रार थे। हमारे पास जो भी फ़ोन, जो भी हमारे पास ऑनलाइन आईडी, जो भी बैंक ट्रांसफ़र के अकाउंट थे वो सब फेक थे। लेकिन उत्तरी पुलिस जो है वो लगी रही, एक स्पेशल टीम बनाई गई कि ये एक बहुत ही इस तरीके का crime है कि जो आगे इसके रिपरकशन इसके बहुत ज़्यादा हो सकते हैं। फाइनली दो दिन पहले 28 तारीख को हमारी बुराड़ी की एक टीम जो कि सब इंस्पेक्टर सतिंदर हेड कर रहे थे, उन्होंने टेक्निकल इंटेलिजेंस माउंट करते हुए दो शख्स, एक जिनका नाम शिवांशु एलियास बब्बू है और एक मोहम्मद इमरान खान एलियास शाहबाज खान एलियास अभिषेक सिंह, ये अलग अलग नाम पे ऑनलाइन आते थे और लोगों को झांसा देते थे। इन लोगों को गिरफ्तार किया गया। इनसे दो मोबाइल, एक सिम कार्ड यूज़ जो कि ये करते थे crime में, वो पकड़ा गया और साथ में एक डेबिट कार्ड जिस बैंक अकाउंट से इन्होंने जो झांसा देकर पैसा लिया था वो भी बरामद किया गया। तो ये इस पे हमारी और भी एक्टिविटी, हमारी एफर्ट्स जारी हैं कि और भी इस तरीके के जो भी केस हो रहे हैं इनको हम पकड़ें इन लोगों को और ये crime पे पकड़ रखी जाए।
जैसा कि आपने जानकारी में सुना, डीसीपी महोदय ने सारी जानकारी दी किस तरह जो युवक हैं उनको भ्रमित किया जाता है और उनको इस्तेमाल किया जाता है, उनसे पैसे भी उगाते हैं और उनको ब्लैकमेल या फिर उनको अपने जाल में फंसा लिया जाता है। पुलिस ने शख्स को, दो शख्स को अपनी हिरासत में लिया है जो अपना नाम बदल के और अलग-अलग फर्जी आईडियों से, फर्जी फ़ोन कॉल से करके लोगों को भ्रमित कर उनको अपने चंगुल में फंसाते थे। तो आप भी इस घटना के बाद सतर्क रहिए, चीज़ों को समझिए, जानिए कि इस तरह की जो लालसा वाली चीज़ें होती हैं, शॉर्ट टाइम में एक बड़ा अमाउंट कमाने वाली चीज़ें होती हैं, ये सिर्फ एक फर्जीवाड़ा होता है। क्योंकि ये जो एज होती है युवाओं की, इसमें वो बहक भी जाते हैं और लालच में आके, क्योंकि कई बार ऐसी फिल्में भी हमने देखी हैं, कई ऐसी कहानियां भी सामने आती हैं जिसमें कई बार ये चीज़ें सच्ची लगने लगती हैं और जो लोग हैं इसके बहकावे में आकर अपने, अपना ही नुकसान कर बैठते हैं। क्या है आपकी राय? कमेंट द्वारा आप अपने विचार हमसे साझा कर सकते हैं। अगली अपडेट के साथ आपके सामने फिर प्रस्तुत होंगे। नमस्कार।
सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को और बने रहें हमारे साथ।